आज हम बनाने वाले हैं चिकन का पतला सालन अगर आपको ए रेसिपी पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेर जरूर करिएगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना दो मीडियम साइस की प्याज लेकर मैंने इसे स्लाइस में कट कर लिया है दो बड़े तेजबत एक छोटा दालचीनी का टुकडा ले लिया है दो बड़े लस्तन के जवे लेकर मैंने इने छील लिया है दो चार अद्रक के टुकडे हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहां पर कुछ गरब मसाले मैंने लिये हैं जिसे हमें पीसना है 1.5 चम्ब जीरा, 1.5 चम्ब आख सॉफ 1 चोटा जाइफल का टुकड़ा, 1.5 जावितरी का टुकड़ा 3 चोटी लाइची, 1.5 चोटा दालचीनी का टुकड़ा 10 से 12 काली मिर्चे काली मिर्चे आप थोड़ा जादा भी ले सकते हैं एक छोटा बाद्यान का फूल दो बड़ी इलाची चार से पांच लॉंग है जिसे हमें पीसना है अध्रकोलस्थन के साथ यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे मसाले में जादा पानी नहीं एड़ करना है यहाँ मैं थोड़ा सा मगज ले रही हूँ एक कप डेसी केटेड कोकोनट यानि के नारियल का पुरादा और आधा चमस याजीरा मैंने इसमें एड़ किया है इसे यह सब एड़ करने के बाद मैं इसका एक फाइन सा पेस्ट बना लूँगी कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं उसके बाद हमें एक कड़ाई लेना है कड़ाई मैंने दो बड़े चमस तेल डाला है तेल डालने के बाद हमें तेस पत्ता और दालचीनी का टुकड़ा एड़ करना है जब वो थोड़ा सा क्रैकल हो जाए तो हमें सारे अनियन जो हमने स्लाइस करके रखे वे थे वो एड़ कर देना है हमें इसे इतना पकाना है कि ये ट्रांसपेरेंट हो जाए आज को आपको मीडियम ही रखना है हाई दी करना है आप देख सकते हैं प्यास ट्रांसपेरेंट हो जुकी है तो हमें यहाँ पर चिकन एड़ कर देना चिकन मैंने 1 kg लिया है हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना होगा ताकि चिकन और अनियान अच्छी तरह से मिक्स हो जाए चिकन को हमें low to medium आज पर पकाना है ताकि यह अच्छी तरह से भुन जाए अब हमें यहाँ पर नमक एड़ करना है नमक मैं इसलिए चिकन पिडाद रही है इस वक्त ताकि जो अर्प्यास है पुकल जाए और जब हम सालन लगाए चिकन में तो यह प्याज उस पर तहरेना मैं यहाँ पर तीन हरी मिर्च एड़ कर रही हूँ आप चाहें तो और एड़ कर सकते हैं मैंने इसलिए हरी मिर्च एड़ किया है ताकि उसका फ्लेवर चिकन में आ जाए इसका फ्लेवर मुझे बहुत अच्छा लगता है इसलिए मैं हमीशा हरी मिर्च जडरूर एड़ करती हूँ चिकन में हरी मिर्च हमें कर तेहि दे抖़क है आप देख सकते हैं यहां चिकन भून चुका है तो चिकन को मैं अलग प्लेट में निकाल लूँगे और जो इसकी अकनी है मैं उस अखनी को इसमें नहीं निकालूंगे इस प्लेट में उस कड़ाई में ही रहने दूंगी जब हम मसाला भूनेंगे तो उस अखनी को हम उस मसाले में डालेंगे सारे चिकन को हमें प्लेट में निकाल लेना है और जो अखनी है हमें इसी कड़ाई में रहने देना है आप देख सकते हैं मैं चिकन को अलग कर रही हूँ अब एक बरतन में हमें दो चम्मच ऑईल एड़ करना है ऑईल जब गरम हो जाए तो हम इसमें मसाला एड़ करेंगे जो हमने मसाला बनाया था आप जब मसाला डालें तो फिर आपको ढखकन जल से ढख देना चाहिए ताकि वो मसाला आपके उपर आकर पड़ेना आप देख सकते हैं जो मसाला जार में बचा हुआ था उसे भी मैंने पानी डाल कर उसमें डाल दिया है अब दो चमच मैं यहाँ पर रेड़ चिल्ली पाउडर ले रही है कश्मीरी रेड़ चिल्ली पाउडर है और दो चमच मैंने धनिया पाउडर लिया एक चमच हज़़दी पाउडर और इन मसालों को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी आप देख सकते हैं चिकन की अखनी जो हमने बचाई वी थी अब हमें इसे मसाले में एड़ करना है मसाले में एड़ करने के बाद मसाले को हमें 5-6 मिनट तक मीडियम आज पर भूनना है अब हमें नमक एड़ करना है नमक आपको सौधा नुसार ही डालना है आप देख सकते हैं हमारा Door separate हो चुका है यानि के dug छुका है यही तो बुने की पहचान है किuckle in a देश पर सबस्ते के चिकिन को आड्ड कर देना है मसाले में और अच्छी तरह से mix कर लेना है मिक्स करने के बाद हमें इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डालना है हरा धनिया डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और 5-6 मिनट तक धीमी आज पर इसे पकने देना है जैसा कि आप अभी देख सकते हैं मैं इसे धीमी आज पर पका रही हूँ हमारा चिकन भुन चुका है अच्छी तरह से अब हमें इसमें सालन लगाना है तो मैं यहाँ पर डेल ग्लास पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ आपको पानी गुन-गुना करके लेना है चिकन हो या मटन हो जब भी आप सालन लगाएं तो पानी गुन-गुना कर लें इससे क्या होता है कि अगर हम गुन-गुना पानी नहीं डालते हैं तो चिकन हो या मटन हो थोड़ा सा एड़ जाता है इसलिए अब हमें सालन को मीडियम आज पर एक उबाल आने तक पका लेना है ढखकर आप देख सकते हैं हमारा चिकन का पतला सालन रेडी हो चुका है आप इसे राइस चपाती या फिर पाओ के साथ खाएं यह बहुत ही टेस्टी लगता है तो मैंने यहां पर थोड़ा साहरा धनिया डाल दिया है ताकि इसका लुक और थोड़ा सा अच्छा हो जाए वैसे ही वो अच्छा लग रहा था ऐसा नहीं के नहीं लग रहा था तो आप देख सकते हैं हमारा चिकन का पतला सालन रेडी हो चुका है यह बहुत ही टेस्टी बना था तो अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेर जरूर करें टेक क्यार बाब बाई